सबको नमस्कार दिल्ली में ऑक्सीजन की कमी को दूर करने के लिए कई सारे कदम उठाए जा रहे हैं इस पे हम रात दिन लगे हुए हैं और कुछ जो एहम कदम उठाए गए हैं वो मैं आपके साथ साजा करना चाहूंगा ये देखने में आया है कि केंदर सरकार ने जितनी ऑक्सीजन हम लोगों को एलोट की है हमें एलोकेशन की है वो भी उसको भी हमें रिसीव करने में परिशानी इसलिए हो रहे है कि टैंकरों की बहुत कमी है चारो तरफ टैंकरों की कमी है ऑक्सीजन तो फिर भी दर उदर मिल यह से आने चालू हो जाएंगे और केंद्र सरकार से हमने इसके लिए एरफोर्स के प्लेन्स देने के लिए रिक्वेस्ट किया, उनका काफी सकारात्मक रवया रहा है, बातचीत चल रही है और मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि बातचीत सफल रहेगी, केंद्र सरकार का भी सहयोग मिल रहा है इसमें तो अगर 18 टेंकर बैंककॉक से कल से आने चालू हो जाएंगे वो 18 टेंकर आ जाते हैं तो जो oxygen को ट्रांसपोर्ट करने की परेशानी आ रही थी वो परेशानी दूर हो जाएगी और हमें अपनी पूरी oxygen मिलने चालू हो जाएगी दूसरी की फ्रांस से हम लोग 21 ओक्सीजन के प्लांट इंपोर्ट कर रहे हैं ready to use प्लांट्स हैं ये और तुरंत इनका इस्तेमाल शुरू किया जा सकता है इस से भी इनको 21 ओक्सीजन के प्लांट्स को अलग-अलग अस्पतालों में लगा देंगे को चिठ्थे लिखी थी, मदद मांगी थी देश की सभी मुक्ख्यमंत्रियों को मैंने चिठ्थे लिखी थी, इनसे मदद मांगी थी और हमें बहुत जवर्दस्त सहयोग मिल रहा है, बहुत लोगों के ओफर आई है उन सब के साथ बाच्ची चल रही है, बहुत सारी चीजें आगे बढ़ रही हैं बड़ी तेजी के साथ, उन में से कई लोग मदद कर रहे हैं, बस उन्होंने एक मुस्टली लोगों ने एक ही शर्त रखिया कि हम अपना नाम नहीं बताना चाहते हम आपकी वैसी मदद करेंग के साथ हमारे सब लोग मदद कर रहे हैं, मैं उन सारी सरकारों का, सभी मुख्यमंत्रियों का, सभी उद्योगपतियों का, सभी समाज से भी संस्थाओं का, सभी धार्मिक संस्थाओं का, जो बढ़ चड़के दिली के लोगों की और दिली सरकार की इस टाइम मदद कर रहे ह उन सब का शुक्रियादा करना चाहता हूँ अभी जो मैंने अनॉंस्मेंट्स की इसमें भी बहुत सारे लोगों का सही हो गया इतने कम समय में ये तभी सभी संभव हो पाया कि कई लोगों ने इसमें मदद की तभी हम ये टैंकर बैंककॉक से मंगा पा रहे हैं फ्रांस से ऑक्सीजन की प्लांट्स मंगा पा रहे हैं पिछले हफते हमने देखा तीन दिन ऐसे थे ब्रिस्पतवार, शुक्रवार और शनिवार जब दिल्ली में अस्पतालों में बहुत ज़्यादा अफरा तफरी हो गई थी यहाँ ऑक्सीजन खतम होने वाली है, मैं भी काफी घबरा गया था कि कहीं कोई दिल्ली के अंदर हादसा ना हो जाए कि टाइम पे ऑक्सीजन नहीं पहुंची और कई सारे लोगों की मिरत्यू ना हो जाए पूरी पूरी रात जाग के हमने बिताई है, एक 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 फोन कॉल आता था, SOS आता था, मेसेज आता था कि यहाँ ऑक्सीजन खतम होने वाली है, उसको तुरंट कहीं न कहीं से इंतिजाम करके हम लोग ऑक्सीजन भिजवाते थे, लेकिन उसके बाद से स्थिती में काफी पिछले दो दिन में आप देखेंगे कि इस किसम के SOS मेसेजज अस्पतालों के, मैं यह नहीं कह रहा, बिल्कुल नहीं आ रहे, अभी भी मैं देखता रहता हूं, पढ़ता रहता हूं, एक दो एक दो अस्पताल दिन में उनका आता रहता है कि यहाँ अक्सीजन पहुंचन के टीम्स ने बैठ के बहुत महनत किये, कई सारे इशूज थे इसके ट्रांस्पोर्टेशन को लेके और वो बहुत सारे इशूज थे जो सौट आउट किये गए हैं, मैं केंदर सरकार के उन सभी अधिकारियों का और केंदर सरकार का तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता जिन्होंने इन कठिन घड़ी में, इस कठिन घड़ी में हम लोगों का सहयूग किया और आज सुबह केंदर सरकार ने दिल्ली को, केंदर सरकार भी इंपोर्ट कर रही है कई सारे टैंकर्स, दिल्ली के लिए 5 अलग से टैंकर केंदर सरकार ने हमें दिये हैं, उसके लिए भ प्लांट्स केंदर सरकार लगा रही है वो कुछ बीच में डीले हो गया था जो भी कारण रहे लेकिन अब उमीद है कि 30 अपरिल तक ये शायद 8 प्लांट्स लगते तयार हो जाएंगे और 36 प्लांट्स ऑक्सिजन के दिल्ली सरकार लगा रही है जिसमें से मैंने बताया जैसे आपको 21 प्लांट्स फ्रांस से आ रहे हैं और बाकी 15 प्लांट्स हमारे देश के हैं तो 36 ऑक्सिजन के प्लांट्स अगले एक महिने के अंदर दिल्ली सरकार लगा रही है इन 44 प्लांट्स को अलग-अलग अस्पतालों में जब लगाया जाएगा तो उससे ऑक्सिजन के सप अप्लाई काफी इंप्रूव होगी एक यह देखने में आ रहा है कि यह वाली जो वेव आई है यह ज्यादा खतरनाक है एक तो फैल जादा रही है बहुत तेजी से फैल रही है और जो लोग दिमार हो रहे हैं वो ज्यादा सीरियस होते जा रहे हैं तो इस वक्त सबसे ज़ ओवरलोड़ेड हैं हर अस्पताल केपैसिटी से ज़्यादा काम कर रहा है बेड भरे हुए हैं और इस यू बेड भरे हुए हैं तो इस यू बेड को बहुत बड़े स्तर पे विस्तार कर केंदर सरकार ने 500 इस यू बेड हम लोगों को बना के दिये DRDO के एरबोट के पास औ देवल तीन घंटे के अंदर इतने सीरियस मरीज घूम रहे हैं जो इलाज ढूंड रहे हैं तो अभी हम 500 इस यू बेड आज सुबह मैं मुआइना करके आया हूँ जी टी भी हॉस्पिटल के सामने एक रामलिला मैदान हैं वहाँ पे हम 500 इस यू बेड तयार कर रहे हैं एल भीर मरीजों की देखवाल के लिए ये 1200 इस यू बेड दस मई तक बनके तयार हो जाएंगे इस से मुझे लगता है कि लोगों को भी बहुत रहात मिलेगी और पूरे सिस्टम को भी बहुत रहात मिलेगी जो भी पूरी तरह से स्ट्रेच हो गया है तो हम लगे हुए हैं 24 ग तेरी यही एक उमीद है कि अगर हम सब मिलके काम करेंगे तो कोई कारण नहीं है कि हम इस पर जीत नहीं पासकते नमस्कार